सुलेमान घतीब मेमोरियल एजुकेशनल, कुल्च्रल और चेरिटेबल ठ्रस्ट गुलबर्गा, इंडिया 1989 में इस्ट्रस को खाइम किया गया तकरीबन लमान खतीब के इंतेखाल के 11 साल बाद 1978 में सुलमान खतीब का इंतेखाल हुआ तो तकरीबन 11 साल बाद फैमली के मेंबर्स ने ये सोचा कि हमें उनकी आद में कोई रोलिंग शील्ड कोई चीज नहीं रखने चाहिए बलकि ठोस काम करते हुए एक तंजीम खाइम करने चाहिए जिसके तहट हम कुछ अच्छा काम कर सके उर्दो के लिए तो उसके ख्याम के अगराज और मखासित में जैसा कि मैंने बताए स्टूडनिस के होसला अवजाई करना जो अर्दो मीडियम से तालिम हासल कर रहे हैं इस साल ये गोल्ड मीडल पांच ग्राम का सॉलिट पांच ग्राम का गोल्ड मीडल जोया खाजी ने हासल किया जो हेरी कोर केरूर के गौर्मिट उर्दो हाई स्कुल की तालिबा हैं और उन्होंने 625 में से 617 निशानात हासल कर गोल्ड मीडल हासल किया गोल मेडल के अलावा उन्हें पांच हजार रुपे का नख्द इनामा तोसिपी सनद और इनामी कुतुब दी गई और उनके बाद साजदा दस्तकीर और अफीफा अफीफा नाज ये दो लड़किया हैं जिन्होंने दूसरी पोजिशन हासिल की और उन्हें पांच जार रुपे का नख्द इनाम दिया गया तीसरा इनाम सानिया बाडिकाई को दिया गया जिन्होंने 625 में से 607 निशानात हास तरह से ये तालिबात, आप महसूस करेंगे कि सिफ लड़कियां हैं इस लिस्ट में और मैंने देखा कि अप 200 इस नो नेम आफ ए बाई, आल आप दे मार गल्स, तो इस तरह से लड़कियां जिस तरह से तालिबी मैदान में सबखत हासिल कर रही हैं, ये बड़ी ही खुशी की बात है, और ये जो इनामत की तफ्रीज थी, जो गोल्ड मिडल की तफ्रीज थी, कल हमने उसको अंचान दी, इस मोखे पर हमने एक और भी ट्रस की तरफ से दो किताबों की रस्मे इजरा अमल में लाई, एक तो सलेमान खतिब के मजमे कलाम को हमने ट्रांसलेट किया, हिं हिंदी जबाद में, क्योंके नौत इंडिया में इसका बहुत डिमांड था, तो हमारे प्रोफिसर अशोग सुन्डा ने जो पर्भने के ग्यानिसुपिक कॉलिज के हेड़ अट पार्टमेंट हिंदी के, उन्होंने बड़ी हमारी मदद की, उन्होंने ट्रांसलेट किया, और ये ट्रांसलेटिट एडिशन कल उसके रस्मे जरामल में आई, उसके साथ ही मेरी किताब तह्री और इल्म मजामीन की किताब जो मेरी थी, वो भी उसकी भी रिलीस हमल में आई, जाविय फिक्र के नाम से, तीसरी अहन सरगर्मी ट्रॉस्ट की कल्चरल प्रोग्राम्स का प्रेनिखात है क्योंकि एक सिखाफती ट्रॉस्ट है तो मुशायरे हमारे सिखाफत के तर्जमान होते हैं और इसके तहए हमारे ट्रॉस्ट ने कौमी और बेनुल अख्मामी सते पर मुशायरे मुनाख़त किये हैं, सुलमान खती ब्यादगार आवार्ट से भी शोरा और उ अस्तफा कमाल, दखनी शायर, हमायतुला और ड्रामा निगार, रेवन सिद्धया, रुद्रसामी मट को इस अवार्ट से नवार्ट जा चुका है, ये तोसिफी सनद और दस अजार रुपे नख्ट पर मुश्तमल होता है, इस पार, इस बावखार अवार्ट के लिए, जो हमने मुन्तखब किया है, वो हमारे एक खास महमान, जनाब सेद फरहान वास्ती की खित्मत में पेश किया जाएगा. अब भी रोशन है, बज़र्गों की हवेली के चराफ, अब भी रोशन है, बज़र्गों की हवेली के चराफ, हम किसी नक्ष को धुनला नहीं होने देते. अब बद एक अप्पी आपकी और आपके पूरे खांदान के लिए ये में शेद मैंने अर्जज किया, और ये मेरी खुषक्समती है कि आपने मेरे बारे में इतना बयान किया. मैं उसका बहुत बहुत शुक्र गुजार हूँ आज के आए हुए सारे हमारे महमानों का शुक्र गुजार हूँ यहां पे मुजज़ हमारे हुजूर वसीम बरेलवी सहाब और तमामी शुरा एकराम का शुक्र गुजार हूँ और साथ साथ में ये जरूर बेयान करना चाहता हूँ कि तंकीन खतीब साहब की मौजूधी में 11 अक्तूबर 2019 को एक नशिस्त हुई दुबई में और उसमें जशन अर्दू ने ये तेय किया है कि इंशालला आने वाले वक्त में हर साल जशन अर्दू एक एवाड सुलिमान ख खतीब साथ के जो पूरी फामने है वो जो भी किसी भी शायर को या जो भी हो पताएँगे उनको दिया जाएगा तालिया जूर और दार होनी चाहिए थी तालिया कम थी काम ज़ादा हो रहा है सुलिमान खतीब साहब प्र और ऐसा नहीं है कि सिर्फ दुबई में हो रहा है माशालला दुनिया में ये काम हो रहा है और आने वाले वक्त में हम लोग इसको और अच्छा करेंगे है आप हम तमाम अपने काडिनेटर्स में तमाम अपने टीम की जानिब से मैं चाहूंगा कि आपकी गुलबुशी हो और आपकी इजद अफजाई के लिए मैं क्या को हूँ परहल जो भी है ये कैसी शख्सियत है जो अमरिका की सफर की सोबते बरदाश्ट करके और फिर यहां आने के बाद सारी टीम को जिस तरह से आप हैंडल करते हैं ये बहुत ही मैजिकल और बहुत सहरंगेश शख्सियत है मैं अपनी सारी टीम की तरफ से और मिन जानिब सुलिमान खतीब खांदान की तरफ से मैं आपकी शार्पोर्शी और बुके पेश करने की साथ हासिल करना मुशायरे का आगास शमा रोशल करके किया जाएगा हमारे मरहुम ट्रस्टी जनाब खाजा मतीन खतीब को डेडिकेट किया जा रहा है मतीन खतीब बानी ट्रस्टियों में से थे और उन्होंने बहुत ऐसी खिद्मात अंजामदी ट्रस्ट के लिए उनकी ग्राम बहा खिद्मात हमेशा हर मौके पर हर महिफिल केने खाद पर हमें याद आती रहींगी हम उनके लिए दूआ गोहें कि अल्लह ताला उनके मगफरत फर्माएं और उनको जनतल फिर्दोस में जगे अता फर्माएं आमीन तो हम इस मुशायरे को खाजानूर उल्लामतिन खतीब के नाम मौसुव करते हैं शुक्रिया आपको सेसे रखे भाई जनाब मौनवर अले मुशायर साथ प्लीस तश्रीफ लाइए जहां कहां भी आप छुपे रहें वहीं मख्सूस अंदास अरे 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 आई अदराई आपको देखकर तो मुझे हमारे वालिस साथ की नजन यादागी शायर की इज़त इत्ता अकड को चम्भू कहां से लुड़कते आ रहें कमर लपते जारी थापा को थाप खा रहें कम कने कमान वद्वे मटी में मिलको जाएंगे कड़ गई से एक पतंग है खाल ही हवा को आ रहें क्या है यह हानत आपकी मैं शायरी का राजा मोटियां लुटा को आ रहें मैं शायरी का राजा मोटियां लुटा को आ रहें क्यत्ते अंधारे घुप में बत्या जला को आ रहाँ गम्मत हसी हसी में रोने के बाता बोलाओ पत्थर दिला को काले पानी बना को आ रहाँ ये शायरी है प्यारे गुलियां आई ये शायरी है प्यारे गुणियां का खेल नहीं है ये लाल खुव है मेरा नो में देर होती आज से जल से निकलता ये लाल खुव है तेलेगा चेलने हैं बाई एक प्रावम होचका है प्रावम यह हुआ है कि खल आपको बता है कि वह बतानी कुछ सेक्शन गांग फॉर्टीफुर गड़ा कुछ वहा तो हमारा तरह वान अपको बस्पांग कहना पड़ा वह हमारा नाजम था वह बना कि मेरा पास तो अपको बताना कुछ और चक्कर था उसका तो निकल गया है प्रावम हमीरे आपसे बुजारीश है प्लीस जड़ा आज की निजामत प्लीस आप समालिए मैं आख सौरी मैं आपको आखरी वह प्लीस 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 मैं माफी चाहता हूँ तमगीन खतीशाब इतने बड़े अ जिमुश्यान मुशायरे की निजामत और मैं माफ करना ये मेरे बस की बात में और फिर बन लखवामी शोहरत के हामिल इतने बड़े बड़े शोहरा हां और फिर उपर से आप हमेशा परिशान करते रहते रहते हैं इस समय में नहीं आ रहा ये अचानक देखिए एक आदमी कि शादी में शरीक होने आया उसको दूला बना बन सकता हूं कितना बड़ा डिसीशन है तो पता नहीं है तमकीन खतीशाब को क्या हो जाता बना प्रेशान करते रहते अब देखिए आप वो इस्तहार में भी एक वो सवाली आलामत दाल दिये कोश्चन मार वा कौन शायर है क्या है क्या होने वाला रहूं पता ही नहीं तो तो बरहाल मैं क्यों गर ज़ुरूरी है में हाथ नहीं करता मैं बहुत माफी चाहता हूं आप ये काम मैंरे से नहीं हो सकता आप हमेशा लोगों को कुछ न कुछ सर्पराईश देते रहतेे न और देखके खुश भी होते हैं लोगों को फिरा के भी खुश होते हैं तो आज हम आपके जबर्दस सर्प्राइज देंगे देखिए अब आप मैं रस्ते की पंती हो दीपपो पंता ये सारा उजाला है मेरे स्वपंता मिजे नई पैच्छाने लोगांच मेरे मैं मोन की गाहूं तकी की पंता आज के इस अजिम शाम मुशारे के नाजिम नाजिम मुशारा जना तहर फर्राइज असलाम अलाईगम और रहमतुल्ह वरकारत हो आर्थ सुलिमान खतीब की याद में जो ये प्रोग्राम हो रहा है मैं यू कहूं कि जशन याद सुलिमान खतीब अगर मनाया जा रहा है तो दो राए नहीं जहां एक तरफ उनके खानवादे के तमाम चश्म चराग मौजूद है और ये बड़ी खुशनसीबी की बात है किसी भी शक्स के लिए कि उसके मरने के बाद उसके खानदान के अफराद उसके बेटे उसके बेटियां उसकी विरासत को ना सिर्फ संभाल के रखें बलके आगे बढ़ाने का काम भी करें हम आज के दोर में बड़े फिक्रमंद रहते हैं मैं यहां से लेके अमेरिका तक और इंग्लेंड तक जो मैंने देखा है महसूस किया है वो बताने जा रहा हूं आपको कि बहुत शानदान लैबरीरीज किताबों उसे भरी हुई हर तरह बहुत इमती किताबों से लेकिन उस शक्स के बाद उसका कोई वारिस नहीं मिलता उसको कि जो उन किताबों को संभाल सके इस लिहास से अगर मैं यह कहूं कि सुलिमान खतीब बहुत ही खुशनसीब इनसान थे और अभी भी अल्ह तहला उनको अपनी जवार इरहमत में आला मकाम अता फरमाए हैं कि जिनों ने अपने विरसे में जिन उलादों को छोड़ा उन उलादों ने उनके छोड़े हुए विरसे को महفوظ करके रखा है और ना सिर्व महफूस किया विल्कि उसको आगे भी बढ़ा रहा है आज की सदारत बहुत ही मुतबर है बहुत ही मुक्तदर है और मैं वैसे भी निजामत एक फंड की हैसियत इख्तियार कर चुका है तो मुझे बिल्कुल कुछ भी नहीं मालूम कि इसमें कैसे क्या कहा जाएगा लेकिन आप लोगों की महबतें और अच्छा आप लोग जो यहां चश्रीब लाएं वो भी तो सुलिमान खतीब से जुड़े हुए और उनकी महबत में गरफतार लोग है ना तो मैं समझता हूं कि यह मुझे जो है यह एक खानदान का एक खानवादे का मुझे जो है एक फंक्शन है जिसमें गेट टूगेधर है एक दूसरे के साथ बैटके हम अपने खालात को अच्छा अब मुझे निजामत के कुछ अदाब होते हैं जिसे मैं बिलकुल नवाकिफ हूं लेकिन जो इस वक्त हालात हैं और जो मौमलात हैं तो यह मैं समझता हूं कि यह अच्छा आगाज इस तरह भी हो जाएगा कि हम अल्लह के हुजूर दौाईया कलमात के साथ पेश हो जाएं अपने इस मशायरे के हवाले से इस खुबसूरत इवेंट के हवाले से और अपने लिए और अपने मुलक के लिए और अपने समाज के लिए दौा का डामन पसार दें दौा के लिए हाथ उठा दें तो मुझे इजाज़त दें आप तो मैं इसका आगाज इन ही जहती है वो कायम रहे बाते होती रहेंगी लेकिन मैं सबसे पहले आगास के तौर पे चंद अशार पेश करता हूँ आपकी खित्मत में आप सम्मलादा फरमाएगे रब करीम अपने करम की मिसाल दे रब करीम अपने करम की मिसाल दे गरकाब कर भवर मेरी कश्टी उच्छाल दे रब करीम अपने करम की मिसाल दे हो तेरा फैज जिन में वो दिन रात कर अता हो तेरा फैज जिन में वो दिन रात कर अता अपनी इतातों के हमें माहो साल दे है तेरा इक्तियार अरू जो जवाल पर है तेरा इक्तियार अरू जो जवाल पर जो ला जवाल हो हमें ऐसा कमाल दे जो ला जवाल दुनिया पसंदियों में घिरे हैं दमाग दिल दुनिया पसंदियों में घिरे हैं दमाग दिल अपनी पसंद के इन्हें फिक्रों ख्यार दे रब करीम अपने करम की मिसाल दे जो तेरे नेक बंदे परेशानियों में हैं जो तेरे नेक बंदे परेशानियों में हैं उन सब के सार गम मेरी जोली में डाल दे उन सब के सार गम मेरी जोली में डाल दे बंदा नवाज तुझ को तेरे नूर की कसं हर खाहिशे गुन मेरे दिल से निकाल दे अस्हाबे मुस्तफा सा बना मुनकसर मिजाज अस्हाबे मुस्तफा सही जाहो जलाल दे रब करीम अपने करम की मिसाल दे घरकाब कर भवर मेरी कश्टी उचाल दे मेरी कश्टी उचाल दे मुशारे का अगाद अल्लह की नाम से उसकी हुजूर में दौाय पेश करके हाथ उठा के बलंद करके हमने आपने कर लिया ये जो आपने मंदर देखा किस तरह से पर्दा उठा और किस तरह से ये एक ये च्छवी थी मरहूम सुलिमान खतीब की जिसको दुबारा से आप के सामने लाने की कोशश करके उनको याद करने की भर पूर कोशश की गई और कामयाब कोशश की गई आपके जहन में उनका वो दूर्व आया होगा नक्शा और उनका वो फुलिया तो मैं इस मौके पर ये इत्राफ करने में कोई ज्यज़क महसूस नहीं करता कि हम अगर अगर अपने बुजरुगों के नाखुन के बराबर भी हो जाएं तो शायद हम काम्याब जिन्दी गुजार सकते हैं मुझे अगर इस तरह पेश किया गया सुलमान खती पीशवी के रूप में या उनके तोर पे तो मुझे इसका बहुत ना सिर्फ ये के खुशी है और बलके फखर भी हासिल हो रहा है कि ये मतीन साहब ने मुझे इस लाइख समझा अच्छा अब आईए हम शुरू करते हैं मुशारे की कारवाई आईए मुशारे का अगास करते है मेरा जी चाहता है कि मुशारे का अगास वतन अजीज के हवाले से किया जाए उसकी महबत के हवाले से किया जाए उसके जिक्र के हवाले से किया जाए आप लोग अगर मेरी बात की ताइद करते हैं तो तालिया बजाईए तो मैं जहमत दूँ जहमत दूँ उस शायरा को जो वाही शायरा हमारे मुशायरे के स्टेज़ पर इस वक्त तश्रीफ फरमा है लेकिन जिनकी आवाज जिनका अंदास जिनके कलाम को पूरी दुनिया में खुश्बू की तरह महसूस किया जाता है मैं बहुत ही प्यार से और बहुत अदब के साथ मुधरमा शबीना अदीब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तश्रीफ लाएं और इस बड़े से और इस खुबसूरत से मुशारे का आगाज अपने पेट्रोटिक सौंग से करें जो उनके लिए भी शायद बाएसे अदिखार होगा मुधरमा शबीना अदीब साहिजा इस्ताइबाल करें आपको तारीखी शहर गुलबरगा शरीफ में मेरी पहली हाज़री शुक्र गुजार हूँ मतीन खल्कर सहाब की कि उनके हुप पर आप सब के बीच इस अजीमुशान मशायरे में हाजरी हुई सुलिमान खतीब ट्रस्ट की जालिब से ये अजीमुशान महफिले मशायरा मुझे हुप मिला है कि मैं वतन का नगमा आपकी खिद्मत में पेश करूँ आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं लेकिन अजीम हिंदुस्तान जैसा दूसरा मुलक ना तो हुआ है और ना होगा बड़ा फखर महसूस होता है सबसे बड़ा फखर कि मैं सरजमीन पर हूँ और उससे बड़ा फखर कि मैं हिंदुस्तानी हुई आईए यहीं से मुशायरे को मुशायरा बना दीजिए ताके ये ये मुशायरा ये अजीम श्शान मुशायरा एक नई तारीख रिकम कर सके सद्र साहब की अजाज़त चाहती हूँ बहुत मुहतरम शख्सियाद जो हमारे लिए गाबले इतराम है वतन का नगमा आपकी खिद्मत में पेश करना चाहती हूँ मलहाज़ा कीजिएगा देखिएगा एक वो गीत जो मैं बहुत कम पढ़ती हूँ लेकिन आज मौका है तो मैं चाहती हूँ कि मैं इस मौके पें इस दिम्मेदारी को बखोभी निभाने की कोशिश कर सको अजाज़त चाहती हूँ पेश करती हूँ सुने हमें जान से प्यारा है तालिया थोड़ी सी कमजोर है देश का नगमा जब पेश किया जाए तो यही से मुशायरे की एक तारीख रखम होनी चाहिए यह मैसेश पहुचना चाहिए उन लोगों तक मैं इतनी गुजारिश आपसे करना चाहती हूँ आजके इस मुशायरे से बन परना चाहती हूँ बहुत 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 शुक्रिया बतरे खास बन देखे सरदार भगत भी थे अश्वाकत बिसमिल थे सरदार भगत भी थे सरदार भगत भी थे अश्वाकत बिसमिल थे देश अपन बचाने में सब लोग ही शामिल थे देश अपना बचाने में सब लोग ही शामिल थे सब ने ही लहू देखले भारत को सवा है ये देश हमारा था बावा बावा बाव सुछा मिना ये देश हमारा था ये देश हमारा है हमें जान से प्यारा था हमें जान से प्यारा है बहुत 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 आजाद औ हमीद भी इस देश में रहते हैं आजाद औ हमीद भी इस देश में रहते हैं हम इसलिए दुश्मन को लिलकार के रहते हैं हम इस लिए दुश्मन को लिलकारते रहते हैं ये देश नहारेगा ये देश नहारा है ये देश हमारा था ये देश हमारा है बन पड़ती हूँ बुज दिल यहां रहते है तो तुह मत यह नहीं लेंगे बुजदिल यहा रहते हैं तो हमत यह नहीं लेंगे वक्त आया तो हम अभी चुपकर नहीं बैठेंगे बहुत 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 शुक्रिया बुज दिल यहां रहते हैं तो हमत यह नहीं लेंगे वक्ता आए तो हम अब भी चुपकर नहीं बैठेंगे इस देश के खातिर तो मरना भी गवा है ये देश हमारा तो बहुत अच्छे वाँ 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 शावश जी बिलकुल आपका हुक्म है मैं पेश करती हूँ मेरे बड़े भाई करम फर्मा ताहिर फराज सहाब के खुबसूरत निजामत में आज का याजिम उश्चान मुशारा और मेरा ये गीत आखरी बन पढ़ती हूँ आईये हम अपने अजीम हिंदुस्तान के लिए दौा करें पेश करती हूँ मलहाईजा करें देखें के नफरत की हवाओं से देश अपना बचा मौला अब प्यार के फूलों से शाखों को सजा मौला सब आख को सब आख को तेरा ही सहा है ये देश हमारा था ये देश हमारा है मैं पढ़ती हूँ ये बिलकुल आपका हुप अच्छा लगा के मुझे आपने फिर से खुम दिया मैं आपके हुप में तामिल करती हूँ मेरे सदर महतरम पसीम बरेलबी सहाब की दौाइं मिल गई ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा सार्टिफिकेट है कि जब हमारे बुजर्ग हमारे महतरम हमें दौाइं देते हैं मैं बंद पढ़ती हूँ दौबारा आपका हुप मैं मैं आपके हुप की तामिल नफरत की हवाओं से देश अपना बचा मौला फिर प्यार के फूलों से शाखों को सजा मौला फिर प्यार के फूलों से शाखों को सजा मौला सब अन्मे पसंदों को तेरा ही सहा है ये देश हमारा था ये देश हमारा है हमें जान से प्यारा था हमें जान से प्यारा है ये देश हमारा था बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे माशाओला शबीन आदीब ने आगास कर दिया